दोस्तों IPL 2023 का 40वां मुकाबला हैदराबाद और दिल्ली टीम के बीच में होने वाला है, जो कि दोनों कमजोर टीम है। दोस्तों आप भी इस मुकाबले में ग्रैंड लीग में, मेगा ग्रैंड लीग में 49 रुपये लगा करके और 2 करोड़ रुपए जीतना चाहते हो, रैंक 1 लाना चाहते हो, तो गाइस इस वीडियो को आपको पूरा जरूर देख लेना चाहिए, क्योंकि यार 10 मिनट का वीडियो है। अगर 10 मिनट आपने खर्च कर दिए यार, आपसे पैसा थोड़ी मांग रहा हूं मैं, अगर आपने 10 मिनट खर्च कर दिए तो हो सकता है आपकी किस्मत में अगर दोस्तों हो, मैं आपको कुछ यहाँ पे चीज़ें बताऊं, आप उन चीज़ों को फॉलो करो और आपकी किस्मत ने अगर थोड़ा सा भी साथ दिया तो आप एक नंबर रैंक पे आ जाओ मेगा ग्रैंड लीग में और आप 2 करोड़ रुपए जीत जाओ। फिर आप कमेंट बॉक्स में thanks जरूर लिखना। तो ऐसा आप भी मेगा ग्रैंड लीग में रैंक 1 लाना चाहते हो तो इस वीडियो को आपको एंड तक जरूर देख लेना चाहिए मेरे हिसाब से। और दोस्तों हाँ, आप जानना चाहते हो उस मैच में कि यार बल्लेबाजी पिच है या फिर गेंदबाजी पिच है, हमको कप्तान किसको बनाना है, उप कप्तान किसको बनाना है, आपको सारे डाउट जो है ना वो दोस्तों क्लियर करके रख दूंगा और आपको दोस्तों बिल्कुल क्लियर करवा दूंगा कि यार हमको इन इन खिलाड़ी को लेना है। और दोस्तों 3 ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको सभी लोग अपनी टीम में लेके आने वाले हैं, जो कि बहुत बड़े खिलाड़ी हैं। और दोस्तों 3 खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि बहुत ही छोटे खिलाड़ी हैं, मगर दोस्तों इस मैच में उनका धमाका होने वाला है और वो कप्तान उपकप्तान भी बन सकते हैं। तो ऐसा आप भी 2 करोड़ रुपए जीतना चाहते हो ड्रीम 11 से मेगा ग्रैंड लीग में 49 रुपए लगा करके, तो यार इस वीडियो को एक लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और नोटिफिकेशन पे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। तो ऐसे पहले बात कर लेते हैं विकेट कीपर वाले सेक्शन की। तो विकेट कीपर में आप देख रहे हो यहाँ पे ज्यादातर लोग हेनरिक क्लासेन को लेके आ रहे हैं 78%, मगर दोस्तों हम यहाँ पे लेके आने वाले हैं फिलिप सॉल्ट को, इसको केवल 23% लोगों ने चूज किया है। ठीक है, तो हमको यहाँ पे क्या करना है, फिलिप सॉल्ट को यहाँ पे ले लेना है। दिल्ली की ओर से ओपनिंग करेगा और दोस्तों कमाल का ये बल्लेबाज है, अगर 15-20 गेंद खेल गया ना तो गाइस 40-45 रन ठोक देगा, बहुत तेजी से रन बनाता है बल्लेबाज। ठीक है, तो आपको क्या करना है, फिलिप सॉल्ट को लेके आना है। वैसे भी यार हेनरिक क्लासेन 6 नंबर बल्लेबाजी करता है यार, उसका नंबर आए ना आए कोई पता नहीं यार। तो आपको क्या करना है, विकेट कीपर वाले सेक्शन से फिलिप सॉल्ट को लेके आना है। अब बात कर लेते हैं बल्लेबाजी वाले सेक्शन की, जो कि बहुत ही कंफ्यूजन से भरा हुआ है। बड़े बड़े बल्लेबाज हैं, David Warner, Harry Brook, Mayank Agarwal, Manish Pandey, Rahul Tripathi, Abhishek Sharma. यार किस किस को लेके आए, किसको ड्रॉप करें यार, हम केवल 11 खिलाड़ी ले सकते हैं, 11 खिलाड़ी में किस किस को ड्रॉप करें, किसको लें। तो गाइस बल्लेबाजी सेक्शन से आपको पहले तो डेविड वार्नर को तुरंत ले लेना है, क्योंकि डेविड वार्नर का जो परफॉर्मेंस है काफी लाजवाब चल रहा है। सारी टीम जीते मत जीते इससे कोई मतलब नहीं पड़ता यार, ये तो बस अपना खेलता है और अपना रन बनाता है, रन पे रन पेलता जा रहा है, चाहे टीम दिल्ली हारे चाहे जीते। मगर दोस्तों डेविड वार्नर इस मुकाबले में पक्का चलने वाला है, इस बात को आप लिख के रख लो। कप्तान मत बनाना और ना ही उप कप्तान बनाना, इस बात को आप इस बात को भी लिख लो, ठीक है। तो आपको डेविड वार्नर को पिक कर लेना है। इसका एक और कारण है पिक करने का मेरा, इस ग्राउंड पे बहुत अच्छा खेलता है और हैदराबाद के खिलाफ भी काफ़ी अच्छा खेलता है और बल्लेबाजी को अपनी को एंजॉय करता है हैदराबाद के खिलाफ, ठीक है। और आप एक आध टीम में क्या करोगे, यहाँ पे हैरी ब्रुक को लेके आइए और राहुल त्रिपाठी को, बाकी हैदराबाद के सभी बल्लेबाजों को ड्रॉप कर दीजिए और डायरेक्ट अगर आप हैरी ब्रुक को अपनी टीम में लो तो सीधा कप्तान कर दो, वरना इसको टीम से भी ड्रॉप कर दो फिर, ठीक है। क्योंकि यार ये बंदा यार चलेगा तो 80-90 रन पेल देगा, नहीं चलेगा तो साला 10 रन के अंदर ही आउट हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, हैरी ब्रुक को अगर आप ले रहे हो तो आप सीधा कप्तान करिए, वरना इसको टीम से ड्रॉप कर दीजिए। तो आज मैं यहाँ पे हैरी ब्रुक को नहीं लेके आने वाला हूं क्योंकि गेंदबाजी पिच होने वाली है, तो हैरी ब्रुक का यार कोई काम नहीं यहाँ पे। हैरी ब्रुक को दोस्तों आप भी अगर ड्रॉप कर दो तो अच्छा रहेगा, ठीक है। मयंक अग्रवाल को भी आपको ड्रॉप करके चलना है क्योंकि मयंक अग्रवाल का दिल्ली के खिलाफ प्रदर्शन बहुत बेकार है और इस मैदान पे मयंक अग्रवाल आज तक का रिकॉर्ड है कभी चलता ही नहीं है यार। तो आप भी मयंक अग्रवाल को ड्रॉप करके चलना। आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे मनीष पांडे को यहाँ पे पिक करके चल सकते हो। मगर दोस्तों मनीष पांडे को केवल आप एक आध टीम में ट्राई करना, ज़्यादा टीमों में ट्राई मत करना, क्योंकि उधर से ऑलराउंडर आपके पास अक्षर पटेल है, मिचेल मार्श है जो कि रन पेलने वाले हैं, इसीलिए आपको मनीष पांडे को ज़्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंस नहीं देनी है, एक आध टीम में आप लेकर आ सकते हो। और दोस्तों बाकी की यहाँ पे बात रही राहुल त्रिपाठी और अभिषेक शर्मा की, तो आप एक टीम में राहुल त्रिपाठी को लेकर के आइए और एक टीम में अभिषेक शर्मा को लेकर आइए, ठीक है। वैसे दोस्तों अभिषेक शर्मा भी बहुत तेज खेलेगा यार, तो आप अभिषेक शर्मा को भी ड्रॉप कर सकते हो। आप यहाँ पे राहुल त्रिपाठी को लेकर आइए। राहुल त्रिपाठी को स्पिन के खिलाफ खेलना काफ़ी पसंद है और उधर से दोस्तों स्पिन करेगा, अक्षर पटेल हो गया और भी गेंदबाज हैं जो स्पिन करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे राहुल त्रिपाठी को प्रेफर ज़्यादा देना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको डेविड वार्नर और राहुल त्रिपाठी केवल दो बल्लेबाज यहाँ पे लेने हैं। आप तीसरा बल्लेबाज लेना चाहते हो तो आप या तो अभिषेक शर्मा को ले लीजिए या फिर मयंक अग्रवाल को ले लीजिए, सॉरी मनीष पांडे को ले लीजिए, ठीक है। और आप ऊपर के दोनों मयंक अग्रवाल, हैरी ब्रुक को ड्रॉप कर दीजिए। अगर आपको लेना है हैरी ब्रुक को तो सीधा कप्तान करिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे ऑलराउंडर वाले सेक्शन की कि यार ऑलराउंडर में आपको किसको लेना है। तो आज ऑलराउंडर में सबसे पहले तो आपको यहाँ पे अक्षर पटेल को चूज कर लेना है, क्योंकि अक्षर पटेल इस समय कमाल की फॉर्म में चल रहा है, पिछले एक साल से चल रहा है यार। पिछला आईपीएल में भी कमाल किया था, इंडिया की ओर से खेल रहा था वहां पे भी कमाल कर रहा था और इस आईपीएल में भी कमाल कर रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे अक्षर पटेल को जरूर लेके आना है। और दोस्तों अक्षर पटेल को यहाँ पे गेंदबाजी में पूरे 4 ओवर मिलने वाले हैं और 1-2 विकेट अक्षर पटेल पक्का चटकाने वाला है। और बल्लेबाजी में उधर से मनीष पांडे वगैरह आउट हो जाएंगे तो ये आके रन भी पेलने वाला है, ठीक है। तो आपको अक्षर पटेल को लेना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। और इस पिच पर अक्षर पटेल का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, हैदराबाद के खिलाफ डिसेंट सा है, ज़्यादा अच्छा नहीं है, ज़्यादा बुरा भी नहीं है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे दिल्ली की ओर से एक और बल्लेबाज लेके आना है जो कि मेरा आज इस मैच में ट्रम्प कार्ड होने वाला है, वो है मिचेल मार्श।
दोस्तों मिचेल मार्श काफी दिन से नहीं चल रहा है, मगर दोस्तों आज इस मुकाबले में मैं मिचेल मार्श को हर एक अपनी टीम में लेके आऊंगा। हर टीम में मिचेल मार्श को दोस्तों मैं लेके आने वाला हूं। उसका रीजन है कि मिचेल मार्श यहाँ पे गेंदबाजी कराने वाला है, उसके बाद बल्लेबाजी करना काफी पसंद है दिल्ली के मैदान पे, और हैदराबाद के खिलाफ भी इसका रिकॉर्ड बहुत शानदार है। तो इसीलिए आपसे बोल रहा हूं कि मिचेल मार्श को आप इंपॉर्टेंस ज्यादा देना, ठीक है। उसके बाद आप एडन मार्करम को ले लीजिए, सीधा सिंपल बात है, क्योंकि एडन मार्करम दोस्तों 20-30 गेंद खेलेगा, 10 गेंद खेलेगा यार तो 25 रन बना देगा, तो डीटी का हिस्सा पक्का बनेगा, उधर से एक आध ओवर डाल देगा, एक आध विकेट निकाल लेगा, तो फिर कमाल की बात होने वाली है, ठीक है। उसके बाद मार्को जेंसन को आपको लेना है। मार्को जेंसन का रिकॉर्ड दिल्ली के खिलाफ बहुत शानदार है, एक या दो विकेट लिख लीजिए पक्का ये यहाँ पे निकालने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको 4 ऑलराउंडर लेने हैं, Axar Patel, Aiden Markram, Mitchell Marsh और मार्को जेंसन। बहुत से लोग क्या करेंगे, वाशिंगटन सुंदर को लेके आएंगे। मगर दोस्तों वाशिंगटन सुंदर ने पिछले मुकाबले में कमाल किया था, डायरेक्ट यार बंदा कप्तान बना था, मगर दोस्तों इस मुकाबले में फ्लॉप होने वाला है वाशिंगटन सुंदर। आज आपको वाशिंगटन सुंदर को इंपॉर्टेंस नहीं देनी है और आज इसको आप ड्रॉप करके चल सकते हो। और दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे गेंदबाजी वाले सेक्शन की। तो इस गेंदबाजी वाले सेक्शन में आपको यहाँ पे सबसे पहले तो दिल्ली की ओर से कुलदीप यादव को रख लेना है, क्योंकि दोस्तों कुलदीप यादव हैदराबाद के खिलाफ बहुत अच्छी गेंदबाजी कराता है और इस मैदान पे इसको खेलना काफी पसंद है, गेंदबाजी को एंजॉय करता है। तो यार कुलदीप यादव को लेना आप मत भूलना। अगर आप 10 टीम बना रहे हो, 20 टीम बना रहे हो, उसमें से 20 टीम में से आप इसको 15 टीम में जरूर रखना, ठीक है। तो आपको कुलदीप यादव को जरूर लेके चलना है। भुवनेश्वर कुमार को आप ड्रॉप करके चल सकते हो। बहुत से लोग भुवनेश्वर कुमार को यहाँ पे लेके आने वाले हैं, 57% लोगों ने इसको पिक करके रखा है। मगर दोस्तों आप मत लेना इस मुकाबले में, इसको ज्यादा विकेट नहीं मिलेंगी। मगर दोस्तों पिछले मुकाबले में मयंक मार्कंडे को यहाँ पे विकेट नहीं मिली थी, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे मयंक मार्कंडे को पक्का लेके आना है। 29% लोग केवल इसको यहाँ पे लेके आ रहे हैं, मगर दोस्तों आप इसको मयंक मार्कंडे को पक्का लेके आइए। 2 विकेट इसकी लिख लीजिए, 2 विकेट आपसे बोल रहा हूं, अभी लाइव बोल रहा हूं वीडियो में, 2 विकेट आप लिख लीजिए। 2 विकेट मयंक मार्कंडे के नाम पक्की हैं दिल्ली के खिलाफ इस मुकाबले में। और दिल्ली के इस मैदान पे मयंक मार्कंडे को खेलना पसंद है और दिल्ली के खिलाफ गेंदबाजी कराना भी पसंद है बंदे को, तो आपको मयंक मार्कंडे को पक्का लेके आना है। उसके बाद आप यहाँ पे दिल्ली के एक और खिलाड़ी लेके आ सकते हो। एक टीम में ईशांत शर्मा को लेके आइए और एक टीम में मुकेश कुमार को लेके आइए, ठीक है। आपको यहाँ पे वैसे दोस्तों मैं ज़्यादा यहाँ पे प्रेफर करूंगा कि आप ईशांत शर्मा के साथ जाइए, क्योंकि ईशांत शर्मा को काफ़ी एक्सपीरियंस है। और दोस्तों ईशांत शर्मा को यहाँ पे हैदराबाद के खिलाफ खेलना काफ़ी पसंद है और इस मैदान पे एक विकेट पक्का चटकाने वाला है और आपकी किस्मत ने अगर साथ दिया तो ये 2 विकेट पक्का चटका देगा। इस पर किसी की नज़र नहीं है, केवल 8% लोगों ने इसको पिक करके रखा है। और आपको यहाँ पे एक और खिलाड़ी लेना है दिल्ली का ही, वो है एनरिच नोरखिया।
दोस्तों ये हमारे खिलाड़ी हो जाते हैं पूरे। अब बात कर लेते हैं कप्तान उपकप्तान की, कि यार कप्तान किसको बनाएं, उपकप्तान किसको बनाएं। तो गाइस बहुत से लोग क्या करेंगे, डेविड वार्नर को कप्तान बनाएंगे, जो कि बना रहे हैं। ज़्यादातर लोग यहाँ पे कप्तान बना रहे हैं डेविड वार्नर को और दोस्तों अक्षर पटेल को। मगर दोस्तों आज इस मुकाबले में आपको दोनों में से किसी को भी कप्तान उपकप्तान नहीं बनाना है। ग्रैंड लीग की टीम की बात कर रहा हूँ, स्मॉल लीग की बात नहीं कर रहा हूँ। ग्रैंड लीग में मेरा जो कप्तान होगा आज इस मुकाबले में वो होगा मिचेल मार्श। दोस्तों मिचेल मार्श मेरा कप्तान होने वाला है और जो उपकप्तान मेरा होगा वो दोस्तों या तो अक्षर पटेल होने वाला है या फिर दोस्तों एडन मार्करम होने वाला है। वैसे ज़्यादातर चांस है कि मैं एडन मार्करम को इस मैच में अपने में और उपकप्तान बनाऊं, ठीक है। तो गाइस ये मेरी टीम है, आपकी स्क्रीन पे नजर आ रही होगी। विकेट कीपर में फिलिप सॉल्ट, डेविड वार्नर बल्लेबाजी में और राहुल त्रिपाठी बल्लेबाजी में, ठीक है। ऑलराउंडर चार लिए हैं, Axar Patel, Aiden Markram, Mitchell Marsh और मार्को जेनसन। उसके बाद गेंदबाज मैंने दोस्तों यहाँ पे लिए चार, एनरिच नॉर्किया, कुलदीप यादव, ईशांत शर्मा और उधर से मयंक मार्कंडे, ठीक है। आप चाहो तो मयंक मार्कंडे को यहाँ से हटा करके और कोई गेंदबाज ले सकते हो। वैसे दोस्तों मयंक मार्कंडे काफ़ी तगड़ा खिलाड़ी है और मेरा कप्तान इस मैच में होने वाला है मिचेल मार्श, उप कप्तान एडन मार्करम। आप चाहो तो यहाँ पे किसको कर सकते हो, अक्षर पटेल को भी यहाँ पे उप कप्तान कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप मयंक मार्कंडे को भी यहाँ पे उप कप्तान कर सकते हो, क्योंकि इसका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। तो गाइस अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी है और आप चाहते हो मेरी टीम से खेलना, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। मैच स्टार्ट होने से ठीक पहले मैं वहां पे अपनी टीम देता हूं। और दोस्तों अगर आप उस टीम से कॉम्बिनेशन बनाओगे तो आपकी जो रैंक है बहुत डाउन आ जाएगी और आपकी किस्मत में अगर हुआ तो आप एक नंबर पे आ सकते हो और आप 2 करोड़ रुपए के मालिक बन सकते हो। तो फटाफट जाओ दोस्तों, टेलीग्राम को ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया यार तो फटाफट क्या देख रहे हो यार, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो ऐसी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।